अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि लास्ट लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे आयनाइजेशन और आयनाइजेशन से रेलिवेंट कुछ definitions like atom, ions, cations, anions क्या होते हैं, और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कैथोड रे एक्सपेरिमेंट के बारे में, राइट। आयोनाइजेशन, अगर हम लोग आयोनाइजेशन की बात करें तो आप लोग कहते हो आयोनाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर कोई भी न्यूट्रल एटम, यानी कि एक ऐसा एटम जिसके ऊपर कोई भी चार्ज मौजूद नहीं है, ठीक है, ऐसा एटम अगर कन्वर्ट हो जाता है इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड एटम या मॉलिक्यूल में, लाइक आयंस में तब्दील हो जाता है, तो ऐसे प्रोसेस को आप लोग आयोनाइजेशन का नाम देते हो। वो या तो अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज रखता है या फिर नेगेटिव चार्ज। किस तरह से, या तो अपना इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा या फिर इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा। अच्छा, इस डेफिनेशन के हम, अंदर हम लोग देखते हैं कि एक atom, that what is an atom, और आयंस, और आयंस क्या है।